असलाम अले के नाजरीन आप देख रहे हैं मश्रिक न्यूज और मैं हूँ इद मुहम्मद तो नाजरीन बात करते हैं करोना वाइरस की कुविड 19 पूरी दुनिया इस मसेले से दो-चार है तो जहां पर पूरी दुनिया इस और दिखाई देती हैं किसे तर्फ वो पोटो सेश्र की हद तक की महदूद है तो मेकमा से पंजाब के जितने भी इसके प्रेमिस्स में जितने भी हॉस्पिटल आते हैं वो तुमाब तर जो फ्रंट-लाइन सोल्जर जिनको कहा गया है वो भी अपने तहाफुजाद का इजहा इसके लावा लाहूर में एक्सपो सेंटर में बनाया गया गया एकजार बेट पर मुश्तमिर है तो वो किस हद तक कारगर्ड साबित हुआ है तो इसी पर ही हम बात करेंगे आज के प्राम में हमने दावत दी है मकसूद पाकिस्तान की बात करते हैं पाकिस्तान में पाकिस्तान में चेहित सेंट पंजाब और महक्माथ सेहत पाकिस्तान इसकी कारकर्दी की कैसी है सबसे पहले हम आगास करते हैं मकसूद खाली साब से मकसूद खाली साब आप बतुर एक Health Professional Reporters Association के General Secretary भी है बतुर सहाफी जो आप बारीक बीनी से आप देखते हैं महकमा सिहत पंजाब को आप इसकी कारकर्दी की को महकमा सिहत पंजाब की कारकर्दी को किस तनाजूर में देखते हैं उसके बाद प्यरब फैसल खांदुरानी साब से पाकिस्तान के हवाले से आवरॉल लाहिज पर हम डिसक्रिशन करेंगें आप पंजाब भर की सूर्टेहल तो एक लाग इशू है लाहूर की सूर्टेहाली देख लें के लाहूर के टेजिंग और डिस्ट्रिक वास्परों के हालते इस वक्त गजार रहा है और इस से में देखें आपके जाम बताता चलू कि पजाब गैंड हैल्ट अलाइंस जो पिसले 15 रोज से स्ट्राइप पे है और मैकमा सेथ स्पेशलाइस के अंदर उन्होंने दरना दिये बैठे हैं और मैकमा सेथ की मैकमा सेथ की आंकों बे जूं तक मर्मि भी तरह भी नहीं आ रही है मिनिस्टर सेथ की अद्मे दिल चश्पी बाइस मैकमा सेथ इस वक्त हाइज्यक हुआ हुआ है और पेरामेडिकल, स्टाफ नर्सिस, डॉग यंग डॉक्टर्स, तमाम लोग वहां पर मुझूद है और उनका एक ही सवाल है मिनिस्टर सेथ से और हकुमते पंजाब से भी और हकुमते फैडल गौर्णमेंट और पाकिस्तान से भी कि मिनिस्टर सेथ को फारं तब्दील किया जाए क्योंकि इसकी कारगर्दी पर एक सवालिया निशान ये है क्योंकि करोना अर्बों रॉप्र का खतीर बजट होने के बावजूद लाहुर के टीजिंग हास्पिटलों को ना करोना के वाले से ना किट्स ना किट्स इनको दिया जाए कि चांद रोज पहले भी डीजी खान में बहुत ज्यादा डॉक्टर परमेडिकल सांदर्सिस में तक्षीष की लैग इसलिए धोड़ी के वहां सतरह के क्रीब डॉक्टर को क्रोना वाइरस में मुपतला हो गए और जैसे ही सूर्तिहाल देखी जाए एक्सपो सेंटर सेंटर की और एक्सपो सेंटर में हम आपको एक वीडियो क्लिप दिखाएं अपने ब्रड्यूसर को ही देखाई вз només क्या हो रहा है और मेस्टर सेंटर जाके कारवाही फर्जी कारवाही पूरी कर रही है एक फ़ार्मैलेटी अपनी अपूरी कर रही है फोटो सेशन करवाया और चली गई और अंदर जा के देखें मुरीज्टों के साथ क्या हो रहा है उनके टेंडेंस के साथ क्या हो रहा है और जैसा है कि आपको इसकता है कि मिया हॉस्पिटल की सूर्थ त्याल देखें मिया हॉस्पिटल का 9 अरफ संथिंग बजट होने के बावजूद 55 क्रोड़ मुठा की खतीराइक हो लेगे की किड्स के हावाले से मासक के हावाले से हॉस्पिटलों को दी गई जिन जुनों है उनके आगे ही फ्रूपिटलों के उपर इतने क्रेप्शन के अज़ामात हैं कि हो उनके वेपर हजोवों की खलावजी कर रहे हैं आपने लोगोん ढ़का जाए कि अगर मैडिसन अगर यह मास्क आपको दिये गी हैं अगर वहां पे लगा लें टोडल होस्पिटल की तदाथ कितनी है और आप देखा जाए कि अपने लहोर के डिजिंग आवस्पिटल का दिखा जाए कि वहां पे अगर फॉर एक्जेंपल बाइस पचीश बीस यूनिट हैं तो उसमें एक वाट में डॉक्टर स्वाफ दर्शी तो प्रेम मेडिकल मिला के पचास से साथ के लगबग बनते हैं अगर पचास सो दो सो रोज भी आप दें एक वाट के अंदर तो आप दो हजार भी दो हजार भी निगोसियेशन करती वो इनके साथ बैड़ती उन्होंने तो इनके साथ बैढ़ना भी गवरा ने किया एंप टी एक्ट पर देख लें के वह उन्होंने धरने दिये उन्होंने मारे घाई यंग डॉक्टर ने नर्सिस ने उनको सब्स्टा कर गिसीट आदे और यह हमारा अम पाकिस्तान की बंबाद करें पाकिस्तान की बादी 20 क्रोड से जायद अबादी हैं सबसे पहले बड़ा इंपॉर्टन स्वाल आप से मैं करूँ उसके बाद पिर हम इसी इसी इशु के ओपर ही हम आते हैं अब जिस तरह कल सदर पाकिस्तान आरिफ अल्वी साहब ने मुलाकात से ये ताफ़जात का जिकर के कि आप उनसे मुलाकात ना करें तो क्या ये जियाती नहीं हलाके वो विफाक का हिस्सा है सुबा असिन तो यहां पर बड़ा फ्राग दिली का मुझारा करना चाहिए सदर पाकिस्तान को बिसमिल्लह रहमान रहीम आपका बहुत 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 चुक्रिया कोई चाहे मुझसे जितना मर्जी नराज हो लेकिन मैं यह समझता हूं कि आज जो करोना की वबा को जिस मकाम पर पहुंचाया गया है इसमें असल किरदार जो है वो मीडिया का है अगर आपका मीडिया दुर्स हो जाए तो तो तमाम चीजें दुर्स हो जाती है यह पैनिक फिलाने वाले सिर्फ वो मीडिया के एंकर साहबान हैं जिनको जुम जुम आट दिन हुएं और वो आके बैठ गें बैसी कली उनको किसी बात का इलम ही नहीं है वो रिसर्च ही नहीं करते और आज बैठ के टीवी चैनल्स पर बड़े बड़े बाचन देते हैं ब मैं बता दूंगा कि कौन सा रिपोर्टर और कौन सा एंकर जो है वो किस सब्ताल से सफाई के ठेके लेता है कौन सा रिपोर्टर और कौन सा एंकर जो है उसने अपने रिष्टेदारों को ताइनात करा रखा है आप मुझे बताएं कि एक रिपोर्टर और एक एंकर जो है व वो किस दीके से सभी रिपोर्टिंग कर सकता है, आ आते हैं उस दोसी तरह तरह, तो देखे, सदरे पाकिस्तान जो हैं, वो कोई पड़े लिखे आदमी है, नहीं, वो अपने आपको डेंटिस्ट थो कहते हैं, लेकिन मैं समझता हूं TVs कि अगर जरा शौरर होता तो इस वक्त वो सदर एक पार्टी के नहीं है इस वक्त वो पूरे मुलक के सदर है इस वक्त उनको सिर्व ये सोचना है कि करोना की वबा से बचाओ के लिए उनको उन लोगों से भी मिलना है जो इनकी पार्टी के दुश्मन है क्योंकर ये इनसानियत की बात है इनसानियत को जो गौर्नर हैं उन्होंने दानिशमंदी का सबूत नहीं दिया और सदर साथ ने भी दानिशमंदी का सबूत नहीं दिया उनको चाहिए था कि दानिशमंदी का सबूत देते हुए वो ना सिरह मुराद अलिशा को मिलते हैं बलकि दूसरी जमातों को मिलते हैं और उनसे बुपन दियां लगनी चाहिए आज क्राइयर्य जो है वो बकैदा तोर पर तैय होना चाहिए कि कौन शख्स जो है वो अंकर काबल है कौन शख्स का अंकर बनने के काबल नहीं है यहाँ पर मैटरख पाज चापड़ी फ्रोश जो सडकों में गलियों में महलों में पकोड़े बेचते थे आज वो एंकर बने वे तो मेरे भाई सबसे बड़ी बात यह कि हमें मीडिया को दुरस सिम्मत में चलाने के लिए उन लोगों को आगे लाना होगा जो के शाहिसता होंगे जो पड़े लिखे क्या है के यह कबजा को कबजा कुजा कृप करूब बात करें से बात करें पनजाब के इसकी कारकर्दगी को आप किस तनाजिल में देखती हैं कि जुस्भाई वजीर सेहत ने हैं डक्टर यासमीर राशद वो फोटो सेशन की हट तक तो बिल्कुल वो सब को दिखाई देती है अक्टिव दिखाई देती है उन्होंने भी तो मक्सूस रिपोर्टर रखे हैं ना जी जो लफ़ वाले से पताईएगा आप अपर जी सबसे बड़ी बात ये कि यास्मीन राश्यसाहबा को जब से पंजाब में वजीर सेहत लिया गया है उस वक्त से मैकमा सेथ की डिटी रेशन हो रही है और इतना डिके हो चुका है इस वक्त मैकमा सेथ में के मैकमा सेथ में एक हास्पिटल में मेडिकल सुप्रेटेंडन की ताइनाती समेथ वहां पर एक डिस्पेंसर की ताइनाती हो एक कलर की ताइनाती हो वहा में तमाम हस्पिटालों में और वो ही लोग इसकी सबसे बड़ी मिसाल में आपको मियो हस्पिटल के देता हूं कि इस वकद पूरे पंजाम में एक वहद हस्पिटल मियो हस्पिटाल है जिसके मेडिकल सुप्रिटेंडन को दो दफ़ा तबदील किया गया उस पे खवातीन के लगाएं खवातीन आईीं रोईीं पीटीं सडकों पे आ गएं क्या वो हमारी बेटियां जो नहीं हैं उन्हों ने बाहर आके तो अपने दबटें फैंके और उन्हों ने का खुदा के लिए हमारी यहां के मेडिकल सुप्रिटेंडन्ट खलील से हमारी जान चुड़ाई ज है लेकिन इस लिए नहीं छुड़ाई गई कि उसके बारे में ये कहा जाता है कि वो हिस्सा बकदर जुस्सा जो है मैकमा सेथ में पहुंचाते हैं उनको दोदोवात तब्दील किया गया लेकिन उसके बाद पिर उनको वहां पर लगा दिया गया मैं आपकी तरफ आउंगा इसी से ही हम बात करते हैं मेस जिसा जिकर किया डॉक्टर ताहिर खलील साब को इन्हों ने जिकर किया आप तो मेरे ख्याल से पंजाब की या पाकिसान की हिस्ट्री में पहली मरतबा हुआ कि मजीर आला पंजाब के जो और्डर्स हैं वो इसा कभी हुआ है ये बताईएगा जी मैं यहां आपको बताता चलूँ कि मजिस्टर सेथ के जाती तलकात होने की वैसे तब तर तर फिल जो पी-एमे की अजर्टी बाड़ी के मिंबर भी हैं और मैडम यास्मिन भी पी-एमे की सीनर मिंबर रही हैं और उनके साथ पसे परदा पी-एमे के साथ बेशमार मीट साथ उनके आफिस के अंदर यंग नर्सी ने धरना दिया और वहां पर उनको एक मरासला भी जारी किया और एक रिटन एप्लिकेशन बें को दी के डॉक्टर तैर्फ की नाजीबा गुस्तगू वाड़ में आगे हमारे सार गंदी डाली गलोच हमें करते हैं और इसको फॉर आफिस के वाड़ में आकर तैर्फ खलील ने उनके साथ बहुत जाए सरजिश की और वह इतना हैपर हो गए कि वह स्टार हैंडर्स थी और वह इतनी और उनको ब्रें हैंडरिज हुआ जिन से हरासा करने की कोजिश थी हो गया और वह कौमे में चली गई इसके ओपर भी कर दिया इस मनाशरे का इस मेकमा सेथ का तबाव बरबात कर दिया नहोंने और जैसे ही साथ का जबके मजूदा सीम चौसवान बुजदार ने मिया उस्पडल एक सरभाई रिजट किया उस वहां पे लोगों ने मरीजों के मलवाकीन ने मैस मियो डॉप्टर तैल की को तनकी बढूर हो गए हैं और कंटीना का यह आलम है कि वहां पे 15 15 साल से एक एकी बंदे को कंटीन्यू किया जा रहा है जो डॉक्टर ताहर का रिश्चेदार बढ़ा जाता है और मैं आपको सफाई का ठेकर सफाई का ठेकर जैनिटरियल का ठेकर आप देखें स्कोर्टी का ठेकर कि ताहर खलील ने अपने ही रेलिटीव को अपने ही अजीजों का नावाजना शुरू किया और जैसे सीम ने इस पर नोटस लिया उसको मुझतल किया और दूसरे दिनी पीम में ताहर खलील की ताहर के साथ मिदान में आ गई और उन्होंने फॉरण एक्सट्राइक की हाँ बैंक जारी किया जिनाब प्रेस कांफेंस की डॉक्र अश्र नजामी ने पीम में की सरवराही में अपने मिम्रान की सरवाई के ताहर खलील को फॉरन वापिस लिया जाए और सीम के और ये विश्ट्री का पहला बाक्या था कि सीम ने सस्पेंड किया हो और इस वकित बेश्मार लोग बीम में के वो सीम के साथ मुलाकात की में उन्हों ने उनसे की कि इसको बहाल किया जाए और सीम इस वक्त मजबूर हो गया कि उनके आर्डर विड्रा हो गया और विड्रा के बाद देख लें कि चंद दिन बाद अभी चंद दोवाद कबल डॉक्तर अक्तर के आर्डर हुए में मियो के और पी में पूरी हरकत में आ गई उन्हों ने डॉक्तर अक्तर को वहां पर जाइन करने नहीं दिया और बेश्मार जब सेक्टी से ने भी हमारे जराय लेगा कि से ने भी हाथ खड़े कर दिये क्योंकि उसमें ब्राइरास मिनिस्टर से की इंव गया हुआ है और हमारे जराय ने यह बताया कि दो परसंट के कैशियर हमेशा अपने कंपनियों के साथ बिलों बिल की लेने के लिए कमिशन वसूल करता है लेकिन यह बहुत कुर्बान नमी कैशियर है में ऑस्पिटल की तारीख में जब से वह बना है वजूद में आया है क के वहाँ दस परसंट कैशियर वसूल कर रहा है कमिशन किस के वहाँ पर एमस को बेश्मार उसकी करप्शन के सबूत सामने आए और इस तरह मताब करता चलू के वहाँ पर एक मसालची तनवीर भटी मसालची जो दर्जा चोहारम का आदमी अमलाजम है वह मेंस का दस्ते रा लगा दिया गया है और तमाम अटेंडस उसके उसके दाराफ क्यार में होगी वह जिसको मजदी उपर लगाए नीचे लगाए आये या ना आये और वह बत्ता लेकर वहाँ पे काम उस्वाम कर रहा है और उसके खलाब बेश्मार इंक्वारियां मुजूद में हैं और मैकमा से टोटल खमोश तमाशाई बनके देखे हैं यहां पर मैं आओंगा फैसल खाम दुरानी साब आपकी तरफ जिस तरह भी फैसल मुक्सूद खाली साब ने जिकर किया कि तारिक में पहली दफ़ा ऐसा हुआ है कि जो सी एम के और्डर्स हैं वो रिवर्स हुए इसमें आप कि यासमीन राशद जो के अपने हलके से भी नहीं जीत सकी उनको बुरी तरह जो है बुरी तरह मुस्तर्द कर दिया उनके अलाके के लोगों ने उसके बाद आज वो 72 साल से ज्यादा उमर की वो खातून है और उसके बावजूद वो उन्हों ने जिस तरह हर हास्पिटल में जाके धमा चौकड़ी मुचाती हैं और जिस तरीके से उनके लोग हो सकता है कि उनको पता नहों लेकिन इतनी भी बेखबर नहीं हो सकती कि उन्हों ने अपने आठर तो ड्वाइजर रखे में इस वकत कमसकम उनके पांच पी आरों हैं डाक्टर यासमीन राशद के और इस हैं अपना मेऄ ऑस्पिटल हैं मेऄ ऑस्पिटल से वसूल किये जा रहे हैं आप यह देखिए मैण मेऄ ऑस्पिटल की बाथ सिरुए कर रहा हूं कि होँ परजादती हैं जो इन्तहा तक चली गही आपके करोना के सिलसले में वहां पर दस हजार मास्क जो है वह बहु प्रव नोगों को जो रिटायर लोगों हैं उनको बीच में लाके उनके जरीए अपने मामला सेटल कर रही हैं तो यहां पर रहना किसी नहीं कोई पता नहीं काल आपकी हकुमत होती है कर नहीं होती लेकिन यासमी राश्यस भाई यह मैं आपको जो अच्छे लोग हैं वो इन तीनों को भागने नहीं देंगे आप आजें गंगाराम की तरफ आप मुझे बताएं कि क्या वजुआत हैं कि वहां पर आपने डाक्टर एत्शाम को लगा दिया डाक्टर एत्शाम वो डॉक्टर है जो के अरसा दरास जो है सारी जिन्दगी उन्होंने मेडिकल बोर्ड जो पंजाब का होता है उसके वो चेर्मेन रहे क्या कभी किसी ने पूछा कि मेडिकल बोर्ड में किन लोगों को उन्होंने नकारा करार दे दिया और उन लोगों से कितने कितने लगा दिया लेडी वे विलिंग्टन आस्पिटल और उसके बाद जना वहां के जब सारे ठेके जो हैं वो आपकी मर्जी के मताबक हो गए तो उसको ठेके देने के लिए दुबारा गंगाराम असब्ताल लगा दिया क्योंकि वह आपके लिए मौदू तरीन आदमी था अब आ इल्जामात हैं कि उन्होंने ट्रांसपोर्ट में क्लोड़ों रुपया कमाया है लेकिन वो शीशनाग की वज़े से बज़ जाते हैं हमारे मुलक को जब तक इन शीशनागों से नजात नहीं मिलेगी उस वकद तक दुरस नहीं हो सकता अब आ जाते हैं वहां पर के लिए लेके आए उसके पीछे भी बहुत सारी बातें जो हैं आप सब्सक्राइब करता चलो जी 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 डॉक्तर इफ्तहार जिनको नाकस कर गदगी बने पर मैटमस से ने मैटमस से पंजाब ने उनको पहले जिना हॉस्पिटल एमस से दोबारा एमस रिवर्ट किया और चन्देन बाद उनके ओपर करप्शिन के इल्जामत आए और इल्जामत के उबर उनको एडमिनिस्टरिक ग्रांड की ओपर उनको मैटमस से सेक्टिक डिसपॉसल पर बही दिया और चन्देन बादी मुनिस्टर सेथ के साथ जाती तलगात की वैसे क्योंकि डॉक्टर इफ् اور تکلیف کی بات ہے مجھے شرم آتی ہے یہ بات کہتے ہوئے کہ آپ نے پانچ ہزار کے لگ بھگ جو ہے پبلک سروس کمیشن نے امتحان لیے تیس چالیس ہزار لڑکے اور لڑکیاں تھے جنہوں نے امتحان دیا اس میں سے چار ساڑھے چار ہزار پبلک سروس کمیشن نے لڑکیاں منتخب کی نرسس کے لیے پبلک سروس کمیشن نے منتخب کی وہ منتخب ہونے کے بعد جب سیکریٹیریٹ آتی ہیں تو سیکریٹیریٹ آنے کے بعد ان کو پلیس آف پوسٹنگ کے لیے اپلیکیشن دینا پڑتی ہے اور جو میرٹ کے اوپر آتی ہیں جنہوں نے لاہور تائنات ہونا ہے یا جنہوں نے شیخ پنا بتایا یا جنہوں نے سیالکوڑ بتایا ایون کہ وہ لاہور میں تائنات نہیں ہونا چاہتی کیونکہ ہر بچی کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ وہ اپنے علاقے میں جائے لیکن وہاں پر ایک وہ میں نے آپ کو بتایا ہے شیشناگ شیشناگ جو ہیں وہاں پر ایک سیکشن آفیسر ہیں جناب سعید صاحب انہوں نے اتنی دھاڑی رکھی ہوئی ہے لیکن وہ سعید صاحب جو ہیں ان کا کام ہی یہ ہے کہ وہ صرف اور صرف لڑکیوں کو مقصود جگہ پہ بلاتے ہیں اور اس کے لیے انہوں نے ٹھوکر نیاز بے کے پاس کی ایف سی جو اینا ریسٹورنٹ وہ رکھا ہے سیکریٹری نبی لیوان صاحب کو ہم تمام ریپورٹرز نے مل کے بتایا مل کے بتایا نبی لیوان صاحب کو کہ آپ کے سیکشن آفیسر سعید جو ہیں وہ لیتے ہیں آپ خدا کے لیے اس کو ویری وائی کریں آپ کو بتائیں لڑکیاں حتیٰ کہ نبیل ہماری موجودگی میں لڑکیاں آکے نبی لیوان صاحب کے پاس بیٹھ گئیں اور انہیں شکایت کی کہ میں تنگ کیا جا رہا ہے نبی لیوان صاحب سیڑ سے اٹھے جس کے لیے آٹھ دس ریپورٹر گوہ مقصود صاحبی ساتھ تھے وہ اٹھے اٹھ کے اوپر گئے وہاں دیکھا لڑکیوں کا رش ہے اس کے باقیوں کا کیا ہو رہا ہے کیا ہو رہا ہے کیا ہو رہا ہے اسی وقت سعید جو تھا کیونکہ شیش ناگوں کی سربراہی اس کو اصل ہے اس لیے آج تک سعید جو وہاں پر عرصہ دراز سے جس پہ کرپشن کے بے شمار الزام آتے ہیں جو ڈیوٹیاں لگانے کے بھی پیسے لیتا ہے آج تک اس کو چین نہیں کیا گیا کیونکہ سعید برملا یہ کہتا ہے برملا یہ کہتا ہے کہ میں ایک کروڑ پیا ایک کروڑ پیا جو نا محکمہ سعید کو دیتا ہوں تو پیچھے کیا رہ جاتی ہے کہ جب ایک سیکشن افسر اتنا طاقتور ہوگا جو کہ اتنی دھڑی رکھ کے تو کروڑنو ارپیہ کمار ہوگا تو پیچھے کیا رہ جائے گا محسود خالی صاحب میرا آپ سے سوال ہے اسی محکمہ سعید پنجاب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ محکمہ سعید پنجاب کو ڈاکٹر یاسمین راستے چلا رہی ہیں یا کے پی ایم اے چلا رہی ہیں لیکن اس وقت سوال تیال بہت گمبیر ہے اور میں یہ باوسوق ذرائع سے بلکہ اندارکارڈ بھی کہہ رہا ہوں کہ میڈم یاسمین کو پی ایم اے کی پوش بنائی ضرور حاصل ہے اور پی ایم اے کو میڈم یاسمین کی پوش بنائی حاصل ہے مرکل ایسا ہی ہے سیکرٹی صاحب کے بعد اختیارات ہوتے تو سیکرٹی صاحب کے بعد اختیارات ہوتے تو سیکرٹی صاحب ان کے ساتھ فوراں نگوسیشن کرتے کیونکہ وہ بچے ہیں بیٹیاں ہیں ہماری ماں بہنے ہیں اب وہ بھی بتایا نا جناح میں کون سی سٹاف تھی جو لے گئی ماسک بیچ دی ہیں اور ان کو یہ معاملہ دھل کرتے ماہر رمضان کا یہ مہینہ ہے اس مہینے کے میں وہ ان کے ساتھ بیٹ کے ملاقات بات کر کے ان کے ساتھ معاملہ حل کرتے لیکن یہاں پہ وہ ان کے کانوں تک جون ہی رنگ تھی یہ سارا سکھے کڑھول محقمہ سے وائن نے بھی بتایا کہ کچھ اور مکمہ صحیح کی عالی شخصیات نے اوکر وی سی صاحبان نے بھی منسٹر صحیح کو ملکہ یہ بات کہی کہ گرینڈ آلائنز کے ساتھ بیٹ کے مشابرت کی جائے تاکہ یہ معاملہ خوش اصلوبی سے حل کیا جائے لیکن منسٹر صحیح اپنی ہر درمی کی بیعت سے انہوں نے ٹوٹل اس کو انکار کر دیا اور جیسے فیصلہ نے بات کی ہے ایسو صحیح کی بال اور میں آپ کو یہاں کرتا چلوں کہ ایک میتماسٹسپیشلائز ہیلکیئر میں ایسو جو فارماسیسٹ ہیں فارماسیسٹ کی قیاب بھر میں ہسپٹل میں قلت ہے وہ عرصہ چار پانچ سال سے میتماسید میں تائنات ہیں اور آمنہ آمنہ کی اوپر بیشمار کرپشن کے الزامات بھی ہیں آمنہ حفیز کے اوپر بیشمار کرپشن کے الزامات بھی ہیں ہم نے یہ بات اپنی اسوسیشن کے توسط سے ہم نے مسیکرٹی سید کو بھی معاملہ یاد کروایا یہ بات بارور کروائی کہ فارماسیسٹ کی ہسپٹل میں شاٹی جائے تو خدارہ ہسپٹل کی جو شاٹی جائے فارماسیسٹ کو فیل کی جائے لیکن سیکشن افسر دونوں کہتے ہیں کہ ہم سیکشنی چینج کروا دیں گے میں آپ کو یہاں بات کرنا چاہتا ہوں فیاس نام نے بات کی تھی ڈاکٹر یائیہ کی ڈاکٹر یائیہ جو پانچ سال پانچ سال ایکٹنی ایمیسٹ کے طور پر کام پانچ سال انہوں نے کام کیا مکتی جو ایمیسٹ تبدیل ہوتے ہیں ڈاکٹر یائیہ تائینات ہو جاتے ہیں جیسے کہ ایمیسٹ گریٹ ٹونٹی کا تائینات چینج ہوتا ہے ڈاکٹر یائیہ جس کو ٹرانسپورٹ کے بغیر ہو رہی نہیں سکتے ٹرانسپورٹ کے بغیر وہ بلکل نہیں رہ سکتے ٹرانسپورٹ جیسے ان کو ٹرانسپورٹ کا میکمہ ان سے چھیا جاتا زافی چاہ جدیہوں کو چھنا جاتا ہے ڈاکٹر یائیہ ہوسپٹل کے اندر اپنے ایمیس اہبان اپنے پرنسپل کے بارے میں غیر خلاقی گفتگو کرنا شروع کر دیتے ہیں وہ کرپٹ ہے یہ کرپٹ ہے اور جیسے ہی صاحب کا ایمیس ڈاکٹر افتحار میں ایک انکواری ایک انکواری جیٹ کی اور اس میں انہوں نے ایٹی فائیو لاکھ کی کرپشن ساڑھے آٹھ ملین کی کرپشن سامنے آئی اور جیسے ہی وہ کرپشن سامنے آئی ڈاکٹر یائیہ کو ایمیس ڈاکٹر صاحب کا ایمیس ڈاکٹر افتحار نے فوراں ڈاکٹر یائیہ کو تبدیل کر دیا اور ان سے ٹرانسپورٹ کا ٹرانسپورٹ کا چارج واپس لے لیا اور جب انکواری آخری مراحل میں تھی اور میکمہ سے نے ڈاکٹر افتحار کو وہاں سے تبدیل کر دیا اور کیونکہ اس کے پیچھے بے شمار ازدہاں بیٹھے ہوئے ہیں جیسے فیصل نے کہا شیشناگ میں تو کہوں گا اس کے پیچھے بہت بڑے ازدہاں ہیں ان کرپشن کے معاملت کے اوپر بے شمار معاملت ہیں جو میں کہتا ہوں کہ حکومت کے بات ہو جائیے کہ وہاں پہ دیکھ لیں ینگ نصیز دیکھ لیں وائی ڈی اے دیکھ لیں میڈیکل دیکھ لیں وہاں پہ یاکٹر یائیہ نے چند دن پہلے پندرہ ڈسپینسروں کو سٹور کیپر تائنات کیا جن کے اوپر 2011 سے لے کر اب تک بے شمار انکواریاں پینڈنگ پڑی ہیں جن میں وہ گلتی ثابت ہوئے ہیں جن میں جوے سرور طالب اکرم جوے مسیح ازر مسیح جن کو کرپشن میں موتل کیا ہوا ہے ان موتل کرنے کے باوجود بھی ان کے کرپ کرپشن ثابت ہو گئی اس ازر مسیح کو چاندل ڈاکٹر یائیہ نے اس کو سٹور کیپر تائنات کر دیا مقصود خالی صاحب بڑی اچھی بات جو آپ نے کہی یہ نیکس پروام میں جب ہم پروام کریں گے تو اس میں خاص طور پر ہم ذکر کریں گے اسی طرح one by one hospital کا تو اگلے پروام میں ہم کوشش کریں کہ ہم جنا hospital کو ہم ڈسکس کریں کوئی ڈیٹیل سے ڈسکریشن کریں کیونکہ یہ بڑا اہم پہلو جسنا ابھی آپ نے ذکر کیا کرپشن کے حوالے سے پندرہ ڈسپینسز کو سٹور کیپر لگا دیا گیا سپروائزر لگا دیا گیا تو یہ انتہا کرپشن کی تو یہ کرپشن تو ظاہری بات سورس آف انکم بڑھانے کے لیے یہ ایک بڑا ہی ایک کیا اس کو کہتے ہیں بڑا ہی ایک چیپ جو ایک بڑا ایک آسان ہتھیار یہ تو فیصل خان دورانی صاحب آپ اپنی بات کو کس طریقے سے ایک دو منٹ میں سمرائز کرتے ہیں کرونا وائرس کے ایک کٹس کے حوالے سے دیکھیں جی بات یہ ہے کہ جب تک جب تک کوئی ایسا نیک آدمی کوئی ایک نیک آدمی عمران خان کو ڈھونڈنا ہوگا اور وہ ڈاکٹروں سے نہ ہو وہ ڈی ایم جی افسران میں سے ہو ان کے اوپر ایسا ڈی ایم جی افسر تائنات کیا جائے جو بقاعدہ کمپیوٹرائز جو ہے وہ چیزیں دیکھے دیکھیں آپ کے پاس بہت اچھے اچھے افسر ہیں آپ کے اس وقت محکمہ صحت میں بہت اچھے افسر ہیں ہیں آپ کے جنابلی عاصف طفیل صاحب جو ہیں وہ بہت اچھے افسر ہیں آپ کے نادر چٹھا صاحب جو ہیں نادر چٹھا صاحب بہت ڈیڈی کےٹیڈ افسر ہیں عاصف طفیل ڈیڈی کےٹیڈ افسر ہیں آپ کے غازی صاحب جو ہیں کیا غازی صاحب آمر غازی صاحب جو ہیں بڑے ڈیڈی کےٹیڈ افسر ہیں آپ ان افسران میں سے آپ کسی ایک افسر کو تائنات کریں جو کہ بقادہ طور پر ان medical superintendent's को जो चीज़ें प्रोवाइट की गई हैं उसका हिसाब ले कि आप ये बताएं कि किस बंदे को फलाँ को ये फलाँ मास्क फलाँ पीपी किट्स जो है दी गई हैं उसकी disposal उसको जो दी गई हैं उसके दस्गत उसका शनाक्तिकार नमबर ताके पता चल सके के medical superintendent साब ने वो चीज़ें बार तो नहीं बहे दी आपके पास ये चार-पांच अफसर जिनके मैंने नाम लिए हैं ये बहुत ही dedicated honest और professional लोग हैं ये डीमजी वो अफसरान हैं जो के मैकमा सेथ को दुरुस्त कर सकते हैं लेकि इन से काम ने लिया जा रहा आपने जिनाब नबी लवान साब तो आते ही नहीं है सबसे बड़ी बात ये क्योंके शायद वो कोई वजुगात हैं जिसकी वज़ए से वो नहीं आरा और उनका वैसे भी कहना है कि मुझे कि किसी वाइस भाई मैं ये कहता हूँ खास्तोर प्याकूमत को बुजदार साब को कि ये नादर चठा साब को लगा दें आप मसूद मुखतार साब को लगा दें वो एक रिटायर लोगों को मुखतार शाह उसे खुदी रिट करवा देती हैं गौर्मन के खलाफ एक वो अखतर रशीद उसके जरीए या ताहर खलील के जरीए ये एक टोला है ये एक पांच का गैंग और ये गैंग जो है नहींग मैं एकपा सेद को इत्वा कर रह रहा हुए जो बाराँ करोर आवां पर भारी है बारा करोर अवाम पर खुमरानी कर रहा है जी मकसूद خाली साब आप की सारी पर better करेंगे एक पर 3 से मिनिट है उन से कर बस में बसके बाद नहीं है तो उनको फॉरां तब्रील कर दिने चाहिए तब देली सरकार का नारा आपने इस लिए लगाया था कि क्रप्ट लोग जिनके उपर माली मामलात के उपर इल्जामात हैं जिनकी नाकसकर गद्गी है उन पर एक सवालिया निशान है तो म आम लोगों को आम जोनलिस्टों को आम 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 दीक आदमी को डॉक्तर्स को पर मेडिकल स्टाफ दर्सिस को कुछ नहीं मिलता के नहीं मिलती तो डॉक्तर जवेज पीयर और प्रफैसर डॉक्तर जवेज को एदुकिशन डिपार्टमेंट के हुई है वो उनको कैसे किड्स म हो या जाती है और तमाम प्रिंस्पल सभान उनको प्रोडोकोल में रहती है और मैं तो कहता हूं इस वक्त ये मैकमा सेथ का कलम बांद मैं कहता हूं ये फौज को देना शाहिए जो इसको आड़िट करें बेल और एका स्पेशल आड़िट करें उनके फौज एक बहाद इदार है और उनको ये जो स्वेस्ट सेथ का कलम बांद है ये इनको फिल फौर बी-ए-म साब को चाहिए कि इसको फौज के हवाले किया जाए और इनका स्पेशल आड़िट करके तमा ये अमर्जंसी और अरजंसी के वाले माली मामला के उबर क्रॉप्शन के लजामात है अर्ब औ पाक फौज को तायूनात किया जाए अगर पाक फौज की इसमें इंटर्फेरंस होगी बकादा तोर्थ पर ये कलमदान अगर पाक फौज के किसी को भी अगर दे दिया जाय तो कोई शक्वली बात नहीं है बलके सहत की जो सहलिया तो फैसल खान जौनानी साथ जी बिलकुल मैं इस मासे सौफिसद एगरी करता हूँ इस वक्त मैं ये समझता हूँ कि वहद आपके पाकिस्तान में मुनज्जम तरीन अदारा जो है वो पाक फौज है आप देखें कि मुलक में सलाब आए तो पाक फौज मुलक में जलजला आए तो पाक फौज अल्ला ना करे किसी किस आफ़त और पुश्कल आए ना गानी आफ़त और पाक फॉज आज भी करोना में जो करदार पाक फॉज अदा कर रही है वो करदार ना कोई बिरोक्रेट अदा कर सकते हैं ना ही कोई पर्फेशनल अदारा कर सकते हैं इसलिए मैं सल्यूट करता हूं पाक फॉज को और खास तो कोई सिविलियन हकूमत का नहीं है यह सब करेड़ जो है वो पाक पौच को जाता है क्यूंकि आपके सिविलियन जो है आपके जो सियस्दान है खास तो आप पर वजीर से दोनों जफर मिर्जा साब भी जिनके पर बेशमार वो फिर मैं आपको बताऊंगा कि जफर मिर्जा हो चुके हैं तो आगने प्रवारिस के और महें माकेमा सियलियन के आपके है वालार वाले से बात की और महत पराम में बात करेंगे इसी हवाला से यही मेमान हमारे साथ होंगे, फैसल खान दुरानी साथ होंगे, मकसूद खाली साथ होंगे, फिर हम बताएंगे किया हल्चल होने जा रही है सियासत के मैदान में पंजाब की सता पर और बिल्कुल इसके विफाक की सता पर क्या सियासी हल चलोने जा रही है ये सिर्फ हम मश्रिक नियूज में ही हम आपके साथ शेयर करेंगे हम आपको बताएंगे कि वजीर आला पंजाब कोन होगा बिल्कुल ऐसा ही होगा और ये बड़ी तब्दीली का इमकान बड़ी तब्दीली होने वाली है तो आज के प्राम में नाजीन इतना ही इसके साथ ही मुझे और मेरी कैमरा में टीम को अजाज़त दीजी अलाहाफिस